नमस्कार जी, मैं मंजू और आप सब कैसे हैं? आज दिसंबर की 26 तारीख है और मैं अपने बहन भाइयों को एक बहुत ही खूबसूरत एनुअल फ्लावर कैंडीटफ के बारे में बताना चाहती हूँ, जो कि जिस, जो कि Europe का नेटिव है और इसे Iberis के नाम से भी जाना जाता है। तो ये बहुत ही खूबसूरत फूल आपने मेरे गार्डन में वीडियो नंबर 238 इसी साल भी देखे आपने, जो कि 9 जनवरी 2017 को खिले हुए थे। मैंने ब्लूमिंग पे इन पे वीडियो बनाया था। तो खिलना तो ये पहले से स्टार्ट हो गए थे, पर वीडियो मैंने तब डाला था। और उसके बाद मैंने वीडियो नंबर 556 जो मैंने डाला था एक नवंबर को, उसमें मैंने आपको जो है कैलिफोर्निया पोपी लगाना सिखाया था और उसमें मैंने कैंडीटफ के सीड भी लगाए थे। बट मैंने जो टाइटल में नाम नहीं दी, लिखा नहीं था इसके बारे में। तो आज मैं उसी के बारे में दिखाऊँगी और मैं आपको प्लांट्स भी दिखाऊँगी। तो थोड़ी मैं पहले इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। तो ये जो कैंडीटफ हैं ये बहुत ही खूबसूरत दिखने वाले, जब ये खिलते हैं तो आप देख ही रहे हैं कि कितने सुंदर ये लगते हैं। तो इसके जो फूल होते हैं वो गुच्छों में निकलते हैं, जिसे कि इंग्लिश में टफ कहा जाता है, इसलिए इसे कैंडी टफ के नाम से जाना जाता है। इसकी जो हाइट होती है वो हाफ़ फुट के करीब होती है, यानी कि छोटे छोटे होते हैं। इसकी लीव्स लंबी और पतली होती है, जैसे ये आपको दिख रही है। और ये ड्वार्फ वैरायटी में भी आता है, जिसकी हाइट और भी छोटी होती है। ड्वार्फ वैरायटी के जो प्लांट पर जब फ्लावर्स आते हैं तो इसकी छोटी हाइट के कारण लीव्स तो दिखती नहीं है, सिर्फ़ फूल ही फूल दिखाई देते हैं। एक और वैरायटी होती है जो एक फुट के करीब हो सकती है। इसके छोटे छोटे फूल खुशबूदार होते हैं और गुच्छों में होते हैं, जिसमें कि कई कलर्स होते हैं, पर सबसे जो कॉमन कलर है वो वाइट कलर होता है। और बाकी जो दूसरे कलर्स होते हैं वो जैसे पिंक हुआ, पर्पल हुआ, और जो कि लाइट शेड में होते हैं। और इसे लगाना कैसे है, तो जब हम इसे लगाते हैं तो मैंने लास्ट ईयर भी इसका वीडियो बनाया था, आपको बताया था। तो इसे आ, सीधे तौर पर आप क्यारियों में और पोट्स में लगा सकते हैं। अगर आप सीधे तौर पर लगाना चाहते हैं तो सितंबर अक्टूबर में लगा सकते हैं। और अगर ट्रांसप्लांट करना चाहते हैं, जैसे आप नर्सरी तैयार कर लेते हो ना, तो अगर दूसरी जगहों में कहीं और और लगाने हैं तो फिर आप क्या करें, इसकी नर्सरी को एक महीना बढ़ने का टाइम दे दें। और जो फिर जब आप ट्रांसप्लांट करोगे तो पौधे से पौधे की दूरी जो है पंद्रह सेंटीमीटर के करीब रखें। और सीड लगाने के सवा दो या ढाई महीने में इसके जो फूल आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो बस इतना ही टाइम मतलब लग जाता है। अगर जैसे अच्छी केयर हो अच्छे से मिट्टी बनी हो तो प्लांट्स की ग्रोथ अच्छी हो तो अच्छे से धूप पानी मिल रहा हो तो फूल भी फिर जल्दी आते हैं। तो ये सब इसी तरह से होता है। अब हम धूप की बात करते हैं कि कैसे मतलब इसे पसंद है। तो इस प्लांट को धूप तो पसंद है, पर तेज धूप नहीं चाहिए। इन्हें हल्की जो मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन्ड सॉइल पसंद है, हल्की मिट्टी होनी चाहिए वो पसंद है। जैसे वो नदियों के किनारे रेत मिली मिट्टी होती है उस टाइप से ये सब मिट्टी इन्हें बहुत पसंद आती है। ये एल्कलाइन मिट्टी में भी चल सकते हैं, इसलिए आप मिट्टी को और अच्छा अगर करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा चूना मिला सकते हैं। इसे क्यारियों में आप लगा सकते हैं और जैसे रास्ते में बॉर्डर की तरह भी इसे लगा सकते हैं और पॉट में भी इसे ग्रो कर सकते हैं। तो बस यही सब करना होता है। और पानी जब आपने देना है इसको तो जैसे ज़रूरत होती है, ज़रूरत भर का पानी देना है। ये नहीं कि मिट्टी आपकी बहुत ज़्यादा गिल्ली है तो आपने इसे बहुत ज़्यादा पानी दे देना है तो आपके प्लांट्स जो है ये ख़राब हो जाएं। तो आपको अगर लगता है ये पॉली बैग में भी खूब अच्छे से चल पड़ते हैं। मैंने तो लास्ट ईयर भी पॉली बैग में लगाए थे, इस बारी भी मैंने लगाए हैं। पर ज़्यादा अगर अच्छे जैसे आ, आ, मिट्टी के पोट हों या दूसरे ये सीमेंट वाले पोट हों तो उसमें ये है कि कई बार अगर गलती से ज़्यादा पानी भी डल जाता है तो वो थोड़ा पानी सूख जाता है। और जो पॉलीथीन बैग होते हैं चलते उनमें अच्छे हैं, पर पानी का ध्यान रखना पड़ता है। तो उनमें मॉइस्चर जो है लंबे टाइम तक बना रहता है। और फिर अगर कई बारी वो मॉइस्चर सूखता नहीं है, गिल्ले रहते हैं, हम और पानी दे देते हैं, क्योंकि इसके ऊपर फूल ही फूल जैसे ये दिखते हैं। तो हमें अगर नीचे दिखता नहीं, हम ऐसे अंदाजे से पानी डाल देते हैं तो फिर वो क्या है कि रूट्स वो ख़राब होने का डर बना रहता है। ये जो आप देख रहे हैं, ये देख पा रहे हैं, ये मैंने एक नवंबर को ग्रो किए थे, जो कैलिफोर्निया पोपी के साथ किए थे। तो इसमें ये देखो, ये बर्ड्स आना स्टार्ट हो गई हैं, ये फ्लावर बर्ड्स आना ये स्टार्ट हो गई हैं, ये छोटी छोटी, पता नहीं मैं धूप में दिखा पा रही हूँ, मेरे को समझ नहीं आ रहा। तो इसमें ये बनना स्टार्ट हो चुकी हैं। ये पता नहीं मैं दिखा पा रही हूँ कि नहीं दिखा पा रही हूँ। तो ये जो मैंने ये ग्रो किए थे, तो ये देखो कितनी अच्छी ग्रोथ इनकी, बहुत ही बढ़िया अच्छे से इनकी ग्रोथ हो रही है। और कुछ जो प्लांट मेरे ये अपने आप जैसे सीड जैसे गिरता रहता तो खूब सारे ये निकल आए थे। तो ये उनमें फिर मैंने ये चुन चुन के एक गमले में ये लगा दिए थे, इस पोट में लगा दिए थे, तो ये खिलना स्टार्ट हो चुके हैं। और इसमें ये फ्लावर बर्ड्स भी ये बन रही हैं, ये आप देख पा रहे हैं, ये इस तरह से ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं।
ये आपने देखा, ये कितने सुंदर लगते हैं। तो जब ये पूरा पोट भर जाएगा तो आप मेरा वो वीडियो देख सकते हैं। 238 देखें तो ये पूरा भर जाएगा, वाइट कलर का बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो चलते चलते मैं आपको कुछ और दिखा दूँ। ये मेरे कई भाई बहनों की फरमाइश थी कि मैडम आपने कैलिफोर्निया पोपी नहीं दिखाए, तो मैंने जो कैलिफोर्निया पोपी ग्रो किया था कैंडीटफ के साथ ही फ़र्स्ट नवंबर को, तो ये इस तरह से ग्रोथ है इसकी। ये देखो, काफ़ी कुछ तो प्लांट्स जो हैं मेरे चिड़िए खा गई, और फिर जो बचे हैं और कुछ मैंने अलग से ट्रांसप्लांट किए हैं, और ये इस तरह से है, ये देख पा रहे हैं आप, ये है मेरा कैलिफोर्निया पोपी, ये इस तरह से ये उसी पोट में ये लगे पड़े हैं। ये मेरे किसी बहन की फरमाइश थी कि मैडम आपने बड़े दिनों से पर्सलेन के फ्लावर्स नहीं दिखाए, तो पर्सलेन के तो मैंने आपके सामने ही हटा दिए थे क्योंकि इनका सीज़न जा चुका है, पर मेरे गार्डन में ये अभी भी खिल रहे हैं। गर्मियों के फूल हैं, पर ये सर्दियों में भी मेरे यहाँ ये पर्सलेन खिल रहा है। तो जो मैंने लगाए थे वो प्लांट्स तो बहुत ही खूब अच्छे से चल रहे थे, तो वो फिर मैंने काफ़ी सारे पूरे हटा दिए थे। बस बस नेक्स्ट ईयर के लिए मैंने उन्हें थोड़ा सा छोड़ दिया था कि कैसे सेव करना, उस पर मैंने वीडियो भी बनाया था। तो जिन ये भाई बहन ने पूछा था तो उन्होंने ये इसका ये फूल ये देख लिया होगा। तो ये देखो मेरे गार्डन में ये अभी भी सर्दियों में भी ये गर्मियों के फूल खिल रहे हैं। बाकी ये जो मैंने कटिंग से ये कैलन कोई ग्रो किया था, तो ये भी ये देखो खिल रहा है, बहुत ही खूबसूरत। ये देख रहे हैं आप, ये जो कटिंग से मैंने ग्रो किया था, तो इसके फूल ऐसे आ रहे हैं। अब काफ़ी दिनों से ये खिल रहे थे, अभी तो ये मुरझाने भी लग पड़े हैं। ये इस तरह से ये कैलन कोई के फूल बहुत ही खूबसूरत, ये देख पा रहे हैं आप। और ये कैलन कोई भी खिलना स्टार्ट है अभी, कुछ थोड़े थोड़े से बर्ड्स खूब बन गई हैं इन पे, तो इस तरह से ये देख पा रहे हैं आप। ये गुलाब मेरे यहाँ बहुत खिल रहे हैं, बहुत बड़े बड़े गुलाब, और सर्दियों में ये लंबे टाइम तक टिके रहते हैं। ये आप देख रहे हैं बहुत ही खुशबूदार गुलाब, इतने बड़े बड़े ये आ रहे हैं। ये जो मैंने कैलेंडुला आपको ग्रो करना सिखाया था, तो ये मेरे गार्डन में खूब अच्छे से, खूब अच्छे तरह से खिल रहे हैं। ये देख पा रहे हैं, ये बहुत ही खूबसूरत, ये कई तरह से हैं, ये इस तरह से हैं, बीच में ब्राउन कलर का, और ये प्लेन लाइट येलो कलर का, इसमें कुछ भी नहीं है, और ये डार्क कलर का ऑरेंज, ये कई तरह से ऐसे खिल रहे हैं।
ये आप देख पा रहे हैं, ऐसे खिल रहे हैं। चलते चलते कुछ और भी दिखा दूं। ये जो मैंने अपने बहन भाइयों को धनिया ग्रो करना सिखाया था अभी कुछ दिन पहले, तो ये नौ दस दिन में निकल आया था। तो चिड़ियों से ये बचाने के लिए इस तरह से मैंने लकड़ियाँ इस पे दे रखी हुई हैं। तो ये है वो आधे पोट में लगाया था मैंने, ये याद है आपको, ये ये इस तरह से है ये धनिया, ये देखो कितना हरा भरा। और बाकी आधे पोट पे मैंने ये आइस प्लांट ये लगा दिए हैं। तो ये आइस प्लांट भी अब कुछ दिन मैंने इन्हें छाया में रखा था, अब चलने लगे हैं। तो ये देखिए, ये वही धनिया है जो अभी मैंने हाफ पोट में ये आपको ग्रो करना सिखाया था। तो ये हाफ ये हो गया और बाकी मैंने ये लगा दिए हैं, इसमें आइस प्लांट लगा दिए हैं। तो होप करती हूँ कि आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। और मेरे गार्डन में खूब सारी मधुमक्खियाँ, ये देख पा रहे हैं आप, ये मधुमक्खी देख रहे हैं, ये खूब सारी मधुमक्खियाँ हैं और भी कई तरह के जो ये पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। बहुत तरह के ये कीड़े मेरे गार्डन में ये आते रहते हैं। भमरे भी यहाँ खूब सारे हैं। तो ये देख पा रहे हैं कितने सुंदर खूबसूरत फूल लग रहे हैं। तो होप करती हूँ कि मेरा वीडियो पसंद आया होगा। नमस्ते जी, शुक्रिया।